आज का ये एपिसोड समर्पित है उन बड़े लोगों के नाम जिनकी हर छोटी समस्या एक नई मीटिंग को जन देती है आज करते हैं वो का ये एक नई मीटिंग को जन देती है कर ने मिस्टर गंगाराम चांता गंगराम केती है अज ये दो केसेज है एक तो लेबर की दिमांच के बारे में और दूसरह सर सुर से कुछ मिदिया चोरी हुआ उसके बारे में मीटिंग बुला लो सब कमेटी बिठा लो थैंक इसर यह क्या आपने तो एमडी की जगा तोता रखा हुँ अंदर भाई अगर अम दस जाद मन खाब पर एमडी रखें फैसला उसने भी आई करना मीटिंग बुला लो सब कमेटी बिठा लो नहीं है, कहा? कर देप्तिंग के विखनाका है, कि देप्तिं कमेशन से मिलागर देख लेक लेएं, राइज सुट्रवाइब श्राइब लाइज देख लेएं, किढा देख लेएं, देख लेएं, कुल जा, और्फिन सुट्रवा जालो, ट्रॉआ नहीं है, पर देख लेएं, Lille, सर, हम तो पिछले 20 दिनों से सभी आफिसर्स को रोज कॉन्टेक करते हैं अब कोई देट किसी को सूट नहीं करती, तो कोई किसी को लेकिन हमें उको से ओर रहे हुए महीने में एक मीटिंग डिस्टिक अडिमिस्टेशन के साथ दूरूर होनी चाहिए हम क्या करें ठीके सर, मैं आदे घेंटे तक फिर सब नंबर स्ट्राइक करते हूँ अब क्या फ़ादा, ग्यारा बजे हमने प्लानिंग की मीटिंग रखी हुई है आप खुशी नाम से पता करिए उन इंपोर्टन फाइलों की लिस्ट त्यार होगी है जिने पिछले महीने चुहे कुतर गए थे ओके सर मिस्टर कुटतर, साहब ने वो सारी फाइलों की लिस्ट मंगवाई हैं जिने पिछले महीने चुहे कुतर गए थे मैं अभी पता करता हूँ हजरा जल्दी भीजवा दीजेगा साब ने वो सारे केसिस मीटिंग में डिसकस करने है ठीक खुशिराम जी साब ने पुछवाया उन फाइलों की लिस्ट तयार हो गई जिने पिछले मही ने चुहे को उतर गया थे अभी नहीं जी लिस्ट अभी तक तयार नहीं हुई भई साब ने वो लिस्ट अपने साथ लेकर मीटिंग में जाना है गुपता जी बाई गॉड मेरे पास तो पहनी नहीं है मैंने दस दिन पेले रिकोजिशन दे थी तारा चंद को और बाई गॉड तीन डिमाइंडर भी दे चुका हूँ कि आप बच्चों वाली बात कर रहे हो खुशिराम जी आप लिस्ट बनाने के लिए अपना परसनेल पहने यूज नहीं कर सकते देखे गुपता जी बात असूल की है जब आफिस हमें यूज करने के लिए पहन देता है तो हम क्यों नहीं इस्तेमाल करें भाई यह असूल की बात आप जाकर साहब को समझाएए वो आपको बला रहे है जाहिए न वो आपकी बेट कर रहे है जा रहा हूं मै बड़े अफसोस की बात है कि जिन चालिस फाइलों को कुतरने में चुहों ने एक दिन लगाया तुम दस दिन में उन फाइलों की लिस्त त्यार नहीं कर सके है तुमारे से तो चुहे ज़्यादा एफिशेंट है सर जी बाई गॉड चुहोंने फाइले दातों से कुतरी है और मुझे लिस्ट बनाने के लिए पैन चाहिए था जी अगर तुमारे पास पैन नहीं था तो किसी दे मांग लेते ओ सर जी बाई गॉड मैंने तारा चान को दस दिन पहले रेक्विजिशन दी थी मुझे समझ नहीं आता तुम हर महीने छे छे पैन इशु करवाते हो येस जी बैठे है जी बात किजिए सर आपकी वाइफ का फोन हाँ हाँ क्या है तमीज से बात करो मैं आपकी बीवी बोल रही है सौरी इसे पले मैं अपने स्वार्डी नेट से बात करना था एक मिनिट आप जाए मैं बार में बलाता हूँ हाँ चलें आपी हाँ वो दरा टोन बनलने में देर लगती है ना आप अपना पैन निकालिये और एक डेट लिखिये हाँ बताइए साथ तारीको दिल्ली में मेरी मौसी की लड़की की शादी है अच्छा अच्छा फिक्स हो गई है हाँ कार्ड अभी आया है आप ऐसे करना साथ तारीको दिल हाँ सुनीता हाँ पिति आज तुने बड़ी देर करती है क्या करो मेरी बर्तन वाली ने आज बड़ी देर लगा दे तो मैं तो सोच रही अपनी बर्तन साफ करने वाली बदल ही दो क्यों क्या वो बर्तन ठीक से नहीं करती है बर्तन तो बहुत बढ़िया साफ करती है लेकि उसके पास कोई ख़बर ही नहीं होते है। That time I am very lucky. मेरी बर्तनवाली तो हर एक घर की ख़बर रखती है। अच्छा, कितने पैसे लेती है वो? 90 रुपए, 40 बर्तनों के और 50 चुगलियों के। फिर तो ठीक है। कल वो बता रही थी, ये तनेजा है ना अपने पडोसी। उसका किसी भी वक्त डाइवोर्स हो सकता है। अच्छा, देखने में तो बड़ा शरीफ लगता है। देखने में ही भूला बाला लगता है। वैसे उसका चक्कर है अपनी स्टैनों के साथ। अच्छा, रोज आठ-ठाट बज़े दफतर से खराता है, और सुपह भी चल्दी चला जाता है। लेकिन जब वो घर देर से आता था, तो मिसिस तनेजा ने कभी पूछा ने। पूछती थी पैचारी, कह देता, ओफिस में ज़रूरी मीटिंग है। मीटिंग्स, मीटिंग्स तो इनकी भी बहुत होती रहती है। तू भी ध्यान अखियो, ये मीटिंग्स कई बड़ी खतानाग होती है। लेकिन ध्यान क्या, अब मैं दफतर दोड़ना जा सकती हूं इनके साथ। ध्यान का मतलब है कि पूछती रहा कर किस चीज की मीटिंग है, किस के साथ है, कहा है, वगयरा वगयरा आइडिया हो जाता है कि मीटिंग जनूर्ण है ये फ्रॉड। विटी अभी तक ब्रेकफास्त लिगा रहा है, इतनी देर होगी। लगा रहे हूं, अभी तो आठी बजे, दफतर आपका नौ बजे लगता है। मेरी बहुत रूजी मीटिंग है, मैंने अभी जाके पेफर्स गरा तियार करने हैं। मीटिंग? वैसे आपकी मीटिंग है किस चीज के बारे में? मीटिंग है, दफतर की मीटिंग है। इससे उसके स्टेटस का पता चलता है। वो तो ठीक है, लेकिन मीटिंग की कोई वजय तो होनी चाहिए। वजय है, वजय तो बुती ही है। वही तो मैं पूछ रही हूं। ऐसा है कि दफतर में चुहों ने बहुत सी फाइलें कुतर दी है। उसके बारे में हमने एक मीटिंग रखी हुई है। चुहों ने फाइलें कुतर दी। ये सोचना तुम्हारा गाम नहीं। इसलिए हमने मीटिंग रखवाई है। वह गाड़ी आगी मैं चलता हूं। और ब्रेक्फ़स्ट? ये ब्रेक्फ़स्ट का टाइम ही रहा हूं। ये कार में नड़की कौन है। कौन है। ये तो रीटा है, मेरी सेक्रेटरी। तुम मिली तो ही है इसे। ये तुम्हारे साथ तुम्हारे गाड़ी में कैसे। वो आज इसके पास कन्वेयंस नहीं थी, इसे प्रॉब्म थी तो मेरे साथ मैने का चली जाएगी। ओके, बाई। हलो, हाई प्रिती। हम। हम। अच्छा। क्या। गाड़ी में उनकी साथ सेक्रेटी थी? इसी बात का तो मुझे शक है। इससे पहले कभी उनके साथ नहीं जाती थी। तुने पूझा नहीं, कहां जा रहे हैं? क्यों जा रहे हैं। पूझा था। पतानी कह रहे थे कुछ फाइलों को चुहे कुतर गए उसी के बारे में कोई मीटिंग है फाइलों को चुहे? भई मुझे तो कुछ गर्बर लगती है गर्बर तो मुझे भी लग रही है देख तू ऐसा कर ओफिस में फोन कर और पूछ की ऐसी कोई मीटिंग है या नहीं मैं दफतर फोन करते अच्छी लगोंगे तू ये कहना ही नहीं कि तू पृती बोल रही है कहना कि एक प्रेस रिपोर्टर हूं और चुहों वाले केस की बारे में पता लगाना है सर खुशी राम ने अभी तक उन फाइलों की लिस्ट नहीं बनाई जिन्हें चुहे कुतर गए थे बड़ा नाप्रवाद मी है मैं अभी उसे सिस्पेंट करता हूं अब बैठें डिक्टेशन ले हाँ ठीक है आप लिखें डियर खुशी राम डियर सर दीर खुशी राम मेरे कहल डियर नहीं होना जाहिए आखिराम उसे सिस्पेंड कर रहे हैं तो अप लिखें वी अर प्रीज तो इंफॉर्म यू दिट यू यू अर्हेर बाई से सिस्पेंड़ इद इमिजेट अफेक्ट सर यहाने से पहले मैं छेद अफेंड हो चुकी हूं तो तुमारे पास कोई न कोई पराना सिस्पेंश लेटर भी पड़ा होगा कोई न कोई क्यों सर मेरे बस तो सारे पड़े है ठीक है फिर आप उन्हें देख के टाइप कर रहें मैं साइन कर दूँगा और सुने ये बात किसी को पता नी चलने चाहिए कमाल है सर मैं ये थोड़े ना किसी को पता हूंगी कि आपको सस्टेंशन लेटर भी टिक्टेट नहीं करवाना आता मैं वो बात नि कर रहा, मैं तो ये कह रहा हूँ कि चुहों वाले इंसिडेंट का बार किसी को पता नहीं चलना चाहिए ठीक है सर वरना अख़बार में चपके तो फ़जूल बदनामी होगी हाँ सर, अख़बार वाले तो फिर ख़वर को और भी नमक मिर्च लगा कर छापते हैं बलकि किसी अख़बार वाले का फोन है तो कह देना कि मैं चुटी पर हूँ ठीक है सर जी एलाल जी एलाल हाँ जी बेटो देखो मैं जड़ा अपने बाल ठीक करवाने जा रही हूँ हां तब तक तुम यही बाहर बैठे रहना और फोन का ख्याल रखना जी अगर किसी प्रेस रिपोर्टर का फोन हो तो गह देना साहब जुटी पर है जी और हाँ वो चुहों बात भी किसी को नहीं बतानी है मेडम आप कह रही है तो नहीं बताऊंगा वरना ऐसी बातें पचानी ज़रा मुश्किल होती है तो कि ट्राए हालो इस ट्री ए ट्री नाइन फॉर सेवन हाँ जी बोलिये देखिए मैं अग प्रेस रिपोर्टर बोल रही हूँ प्रेस रिपोर्टर? हाँ जी बोलिये मुझे पता चला है कि आपके दफतर के कुछ इंपोर्टन फाइले चुहे कुतर गए जी नइ ऐसी तो कोई बात नहीं है हमारे दफतर में तो फाइलों का खास ख्याल ख़ा जाता है ये वही दिफतर है न जहां मिस्टर भटी एम्डी है जी बिलकुल बिलकुल उनकी आद चुfish के बारे में कोई मीटिंग नहीं थी जी चुहों के बारे में मीटिंग मेरा ख्याला आपको किशी ने गलत इत्तिला दी है आप कौन है? जी मैं पी अन जी अलाल और एम डी साब कहा है? जी वो तो चुटी बे गए है और मिस रीटा कहा है? जी वो भी कहीं बाहर गई है अच्छा, तो सुबह मुझ से जूट बोल रहे थे मुझे धोका दे रहे थे मैं इस घर में एक मिनिट भी नहीं रहूँगी सर, हमें पता चला है कि आपकी वीवी घर छोड़ कर चली गई सर, ये सच है हाँ, नराज हो के कुछ दिनों किलीम माई के गई है सर, फिर तो आज पार्टी हो जाए क्योंकि अपनी दफ्टर की तो प्रंप्रा है ना सर कि जिसकी वीवी रूटकर माई के जाए वो ट्रीप जरूर देता है ट्रीट भी देते हैं भाई, ट्रीट की क्या हवाद है हाँ जी अंकर वो रिष्टदार में तुमारा गहर पे होई ये दफ्टर है हाँ जी शाब ऐसे करो कि टीन चार कप चाहे लेके आओ और साथ में कचौरी और समोसिव गारा भी देख लेना जी सर और सुनो जी अलाल, भई गुलाब जावन बगारा भी लेते आ ना साहब की भी बहुत दिनों के बाद भाई के गई है ना जी सर, मैं अभी लाया देखो भाई, हमारा काम है अपने देश के लिए, दफ्टर के लिए, अपने काम के लिए हमेशा मीटिंगे करते रहना और इस दुरान, अगर हमारे बीवी बच्चे भी हमें छोड़के चल जाएं, हमें गवराना नहीं चाहिए इलकल सर और आपको याद होगा कि आज की मीटिंग हमने इसलिए बुलाई है, कि उन फाइलों का क्या करना है, जिनने पिछले मीने चुहे कुतर गए थे सर, एक्चुली सारी गलती खुशी राम की थी, वो सब वी आईपी कैसी थे और खुशी राम ने वो फाइल्स आम फाइल्स में रख दी, और आम फाइल्स में तो आपको मालूम है सर, चुहे आम गूमते हैं एक तो अपने ठेश के चुहे बड़े अना जुकेड़े हैं, वी आईपीज की फाइलों को बचानते ही नी सर, हमें इन चुहों का भी कोई न कोई परमानेंट इलाज करना चाहिए हम ऐसा करते हैं कि मिस्टर जैन की और आपकी एक सब कमेटी बना देते हैं आप मारकर स्टड़ी करिए कि वहाँ चुहे पकड़ने के कौन-कौन से यह अंतरुबलब्ध है और एक महीने के अंदर-अंदर अपनी रिपोर्ट दें सर, ये चुहों के पिंच्रे खरीदने भी हैं? ने, उसके लिए हम एक अलग सब कमेटी बनाएंगे आप चाहे सो कमेटियां बनाएं, चाहे 200 सब कमेटियां, मुझे क्या? मुझे तो ये पता कि छे महीने हो गए मुझे स्टील का गुटा अपलाई किये हुए चौधरी साब, आप मुझे पर क्यों गुसा हो रहे हैं? मैने तो आपका केस भेजा था उपर साब ने लिख दिया के पहले उन फाइलों का निप्टारा किया जाये, जिने चूहे कुतर गए है अहां तो ठीक है, आप मेरी फाइल मुझे वापिस कर दे, मैं भी अपनी फाइल चूहों सो कुतर वाके ले आता हूँ आप साब से बात कर ले, हो सकता है ऐसे ही मान जाए अरे आप मुझे मेरी फाइल देंगे तब ही तो बात करूँगा ना फाइल तो फिर आपकी धूलनी पड़ेगी, पता नि कहां रखी गई है रखी तो आप ही ने ना चौधरी साहब, तीन कबरे भरे पड़े हैं पेंडिंग फाइल से अब पता नि कहां मिक्स अफ होगी होगी कुछ भी हो बेटी, तुझे चोटी-चोटी बातों पे घर नहीं छोड़ना चाहिए लेकिन क्यों? बेटी, बार बार घर चोड़ने से घर चोड़ने की वैल्यू खत्म हो जाती है मामा उनोने जान बुच के मेरे से जूट बोला मेरे सामने उस रीटा के साथ बैटके कार में गए और उस दिन उनकी कोई मीटिंग भी नहीं थी अरे बेटी, ये उनके तरीके होते हैं जान बुच के चिड़ाने के तुम्हें ऐसी बातों में कभी नहीं आना चाहिए लेकिन मामा शक तो हो ही जाता है ना अच्छा अच्छा, गबरा नहीं मैं दफतर से सारी बात का पता निकल आलूँगी कि वहाँ कोई मीटिंग होती भी है जान नहीं सर मैं जितनी बार आपसे मिलने हैं वो आपकी कोणों कोई मीटिंग चल रही होती है और आज अगर आप मिल गए हैं तो फाइल नहीं मिल रही सर क्या करें भाई अंदर फाइलों के धेर लगे हुएं एक फाइल को हिलाएं तो सारी फाइले किरने का खत्रा है लेकिन हम क्या करें सर हमने बैंक से लोन लिया हुए मशीनरी लगा रख किया है हेवी इंटरस्ट पढ़ रहे है और यहां स्टील का कोटा एलोटी नहीं हो रहा भाई भेजा तो है जियालाल को शायद धून लाए फाइल आप तब तक प्रात्ना करिए प्रात्ना में बड़ी शक्ती है मिस्टर चौधरी भागवान ने चाहा तो आपकी फाइल ज़रूर मिलेगी सर जियालाल फाइले धून रहा था तो सारी फाइले उसके सरपार आण पड़ी सर और वो भी होश हो गया सर माइगाड आप अम्बूलेंस के लिए फोन करें उसे होस्पीटल लेकर चलें मैं हारा हो भी मिस्टर चौधरी देखा आपने ये साब आपकी वजास हुआ है ना आप फाइल निकल आने की जल्दी गटते ना ये एक्सिडेंट होता भट्टी साब ने अभी मेरे हाथ नहीं देखे चेर मैंन को ऐसी शिकायत लगाऊंगा के पता चल जाएगा फाइलें कैसे जुड़ी जाती चेर मैंन साब एक मिनट प्रीज सर चेर मैंन साब का फोन बात कीजिए गुल मॉनिटर है सर आपको किसने बरकाया सर सर अप मरी बात तो सुने सर क्या बात सुनू मैं आपके हजारों शिकायते आ रहे हैंगी नो सर चुहे फाइलें कुदर गए हैंगे एक आजमी फाइल के नीचे दब गया हैगा किसी को आपने सस्पेंट कर दिया है ये हो कह रहा है आपके ऑफिस में सर आप घबराए ना हम आज ही एमर्जैसे मीटिंग कॉल करते हैं हर महीने आप लोग सैख नो मीटिंग करते हैंगे रिजल्ट किसी का नहीं निकलता है गा रिजल्ट तो रिजळ्ट तो निकलता है ये सर शट अप मैं परसों आ रहा हूँ ओफिस इंक्वारी करने के लिए कि आप लोगों की मीटिंस का रजल्ट क्यों निकलता है गा आप सारे केसिज मेरे सामने पुट अप करेंगे हाँ मैंने दफ्तर से सब पता करवा लिया और वो चुहों वाली बात भी सच्ची है हाँ जस्पाल की किसी ने शिकायत किया है कि वो दफ्तर सारा दिन मीटिंगे करता रहता है चेरमेन साब खुद इसकीन कारी के लिए आ रहे है पर ममो मुझे गल्दी कैसे लगी अरे बेटी यकीन नहो तो खुद किसी दिन दफ्तर जाकर देख लेना कि वो कितना विजी आदमी है आज की मीटिंग हमने सिर्फ इसलिए रखवाई है कि पर्सों जो चेरमेन के साथ मीटिंग है उसकी तैयारी कैसे करनी है और किन किन चीजों का खास ज्यान रखना है सर चेरमेन साथ पर्सों कितने वज़ तक पहुंच जाएंगे पर्सों नहीं भी वो कल रात थाड़े आट बज़े आ रहे हैं आपने रात के डिनर का और सुबा के ब्रेकफास का अरेंजमेंट करना है ठीक है सर और सर वो जो कल मीटिंग के लिए चाय आएगी वो यहीं ऑफिस में बनवानी है या बाहर से मंगवानी है गुड कॉस्चन ऐसा करेंगे ही चाय तो हम यहीं बनवा लेंगे समूसे और गुलाब ज़न बाहर से मंगवा लेंगे अब मैं आपको ज़रा सिटिंग प्लान समझा दूँ यहां सेंटर में बैठेंगे चेर्मन साथ यहां मिस्टर जैन और उनके साथ मिस्टर फूचा यहां गौतम जी होगए उनके साथ मैं यह जो चार आपको रेड़ पॉइंट दिखाई देने हैं यहां हम रखेंगे गुलाब जमन और यह जो चार ब्लू पॉइंट्स हैं यहां समूसे इन बिट्विन चाय रखी जा सकती है मुझे समझ न आती के आपने इतनी पुरानी फाइले रखी को हुई इन सर्फा रिकॉर्ड से मिस्टर गुपता आपने पिछले दस साल से एक भी फाइल को खोल के देखा है सर मुझे अभी नौ साल ही हुए है फिर आप इन सा फाइलों के एक लिस्ट त्यार करें और जिस रिकॉर्ड की पिछले दस साल से कोई जरूरत नहीं पड़ी उसे अब डिस्ट्रॉय कर दें जला सब्सक्राइब करें जरूरत आपको इतना रिफ मिलेगा इतना रिफ मिलेगा आपका दिल करेगा कि कि आपकी दूसरी तांग में दर्दोर आप दवा लगाएं सर आपने कभी तेल में हल्ली गरम करके ट्राइ की है अचुली मेरी मदर निला को एक बार ऐसी ही प्राब्लम हो गई दी सर और सर यहां रेलवे कॉलोनी में प्रेम सिम नाम का आदमी मालिश बाग बढ़िया करता सर वो कोई नस्त बाता है एक बार तो चीखें निगल जाती है लेकिन आराम आजाता है मिशुकुपता आप मिनिट सब मीटिंग कर रहे है है यह सर ठीक है मैडम मेरा सस्पेंशन का केस इस पर एजंडे में है ना है तो भाई लेकिन देखो क्या दिसिजि़न होता है एक्सीज़ मेरा मेरी वो परमिट बलफायर आपने अंदर देथी थी ना वो तो सुभ़ ही अंदर भी जो आदी थी थी थैंकि मैडम अब देखाँ जी परमिट कैसे नहीं देते हैं है Hello Mrs. Bhatti Mr. Bhatti का है तो मीटिंग मेठे है आपको यगीन है Mr. Bhatti मीटिंग मे अखुद बैठे उनहीं के साथ थो हमारे चेर Анд में साथ की मीटिंग है लोग खोद ही थेख लो यह मीटिंग जी एख और तो के सोच रही है यह पिक्निक मना रही है चल गर्चा पगली करेंगे आप लोग चाय पीएगे? लो थैंक्स, आम चल करेंगे ओके बाइ, सी यू भगवान मुझे माफ करना मैंने सुनीता की बातों में आकर एक ऐसे देवता समान आदमी पर शक किया जो देश की उन्नती के लिए सारा दिन सिवा मीटिंग्स के कुछ नहीं करता सॉरी सर, सर ये खास किसम का पिंजरे है सर सर इस पिंजरे से हम एटे टाइम सौ सो ग्राम के तीन चुहे पक्रते हैं सर तीन तो फिर आपने ये स्कीम इंप्लिमेंट क्यों नहीं कियागी? सर हमारी जो सब कमेटी ती उसे शब पढ़ गया कहीं ये पिंजरे मिस्यूज नहीं हो जाए क्या मतलब? सर उनका मतलब ये था के कहीं स्टाफ मेंबर्स पिंजरे घर नहीं ले जाएं अपने परसनल चुहे पकड़ने के लिए तो फिर उसका आल्टरनेटिव क्या आगा? सर हम बिली रख सकते हैं बिली मिस्यूज नहीं हो सकती हां स्केम तो बोरे नहीं आगे मिस्टर कुपता आप मिनिटिंग रिगार्ड कर रहे हैं नहीं? ये सर गुड़ एक्स्कुज़ मेटम मैटम जी मीटिंग और कितनी तर चलेगी? अपनी हुने वाली है बस आपको क्या काम है? मैं प्रेसर पोर्टर हूँ मीटिंग के बारे में पता करना था कि क्या डिसेशन हो रहे है लगता है मीटिंग ही खत्म हो गई मैं सर आईगे एसकुज में सर सर कुई इंपोर्टन डिसेशन हुआ? हाई तो कमाल हो गया इस अनेदिमस्ली एक डिसेशन हो आई डेट फिक्स होगी है किस चिस किस सर नेक्स्ट मीटिंग की वो मीटिंग कभी तो आएगी वो मीटिंग कभी तो आएगी जब बेमत लब के मसलों को मीटिंग में न धकेला जाएगा जब छोटी सीक मीटिंग को लंबा न खेंचा जाएगा जब सब मिल फैसला ले लेंगे कोई फाइल न पेंडिंग रह जाएगी वो मीटिंग कभी तो आएगी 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 वो मीटिंग तो आएगी के जड़ bentर सततत कमेश वो मीटिंग तो आएगी वो मीटिंग कर दो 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 कर